दोस्तों आज हम cnc operator के बारे में बात करेंगे। हो सकता है आप में से बहुत से कैंडिडेट इसके बारे में ना जानते हो, लेकिन यह एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है और इसमें टेंथ के बाद कैंडिडेट अच्छी नौकरी पा सकते हैं। तो आज हम इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर सीएनसी मशीन क्या होती है, इसमें क्या कार्य करना होता है, cnc operator कैसे बनते हैं, इसके लिए कौन सा Course करना होता है, उसकी फीस कितनी होती है, इसके लिए नौकरी कैसे ढूंढेंगे और इसमें वेतन कितना मिलता है। तो दोस्तों सीएनसी, जिसका full form computer numerical control होता है, यह एक तरह की मशीन होती है जो कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में बहुत काम आती है। इसकी मदद से अलग-अलग तरह के मशीनरी पार्ट को बहुत ही आसानी से और बिल्कुल सफाई के साथ बनाया जाता है। इस मशीन में एक कंप्यूटर लगा होता है जिसमें एक न्यूमेरिकल कोड भरना होता है और उसी के हिसाब से यह मशीन उस पार्ट को तैयार करती है। ये सीएनसी मशीन कई तरह की होती है, जैसे C N C milling machine, C N C lathe machine, C N C router machine, C N C plasma cutter machine, C N C electric discharge machine, C N C laser cutter machine. इन सभी सीएनसी मशीन का अलग-अलग काम होता है जो कि अलग-अलग तरह के पार्ट बनाने में काम आती है और इन सीएनसी मशीन को चलाने वाले कैंडिडेट को cnc operator कहते हैं, जिनकी आज के समय में बहुत मांग है क्योंकि यह मशीन ज़्यादातर कंपनियों में यूज़ होती है और जिसे चलाने के लिए cnc operator की ज़रूरत पड़ती है। तो cnc operator बनने के लिए कैंडिडेट को एक Course करना होगा जिसमें कैंडिडेट को सभी सीएनसी मशीन के बारे में जानकारी दी जाती है। तो बहुत से प्राइवेट इंस्टीट्यूट हैं जो सीएनसी के लिए अलग-अलग तरह के Course प्रोवाइड करवाते हैं, जैसे C N C programming, C N C industrial training, C N C machine program, numerical control program C N C आदि। और ये सभी Course अलग-अलग ड्यूरेशन के होते हैं। कोई सात दिन का होता है तो कोई साठ दिनों का भी होता है। यह सभी इंस्टीट्यूट पर निर्भर करता है। और इन सभी Course की फीस पच्चीस सौ से पाँच हज़ार रुपये के लगभग होती है। इन Course को करने के लिए कैंडिडेट का किसी भी विषय से टेंथ पास होना ज़रूरी होता है। फिर चाहे कैंडिडेट ने टेंथ के बाद ट्वेल्थ कर ली हो, ग्रेजुएशन भी कर लिया हो, उसके बाद भी कैंडिडेट इस Course को कर सकते हैं। फिर Course करने के बाद कैंडिडेट को किसी कंपनी में नौकरी के लिए अप्लाई करना होता है, जहां पर इंटरव्यू के बेस पर कैंडिडेट को नौकरी पर रखा जाता है, जिसके बाद कुछ दिन ट्रेनिंग दी जाती है और फिर कैंडिडेट को उस सीएनसी मशीन पर काम करना होता है, जो भी बताया जाए उस तरह के पार्ट को बनाना होता है।
अब बात करते हैं वेतन की, तो C N C operator को प्रति माह पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये के लगभग वेतन मिलता है, जो कि समय और एक्सपीरियंस के साथ बढ़ता जाता है। अब जानते हैं कि सीएनसी ट्रेनिंग के लिए आप इंस्टीट्यूट का कैसे पता करेंगे। तो माना जैसे कि आप दिल्ली से हैं तो आपको गूगल पर C N C training institute in Delhi लिखकर सर्च करना होगा, जिसके बाद कुछ इंस्टीट्यूट के नाम आपको दिखाई देंगे। तो आपको उन पर क्लिक करके उनकी वेबसाइट पर जाना होगा, जहां से आप उन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं और Course के बारे में जानकारी ले सकते हैं। जो भी इंस्टीट्यूट आपको अच्छा लगे आप वहां से Course कर सकते हैं। और इसी तरह आप जिस भी स्टेट से हैं अपने आसपास इंस्टीट्यूट का पता कर सकते हैं। और फिर Course पूरा करने के बाद नौकरी के बारे में पता करने के लिए आपको फिर से गूगल पर जाकर सीएनसी जॉब सर्च करना होगा, जिसके बाद बहुत सी नौकरियां आपको दिखाई देगी, जिन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा, जहां पर नौकरी के बारे में सभी डिटेल्स दी गई होगी और वहीं पर नीचे कोई मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी दी गई होगी, जिसकी मदद से आप उन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी CNC operator के बारे में सभी ज़रूरी जानकारी। इससे संबंधित अगर आपका कोई भी प्रश्न है तो आप बेझिझक हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपके लिए उस टॉपिक पर भी वीडियो बना देंगे। और इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसी ही और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा।